अंग्रेजी नववर्ष के आने में अभी कुछ ही दिन का समय शेष रह गया है, लेकिन लोगों ने अभी से तैयारियां शुरू कर दी हैं। अगर आपके जीवन में लगातार परेशानियां आ रही हैं तो ज्योतिष शास्त्र के ये उपाय आपके जीवन को बदल सकते हैं। सुनिए Local18 से खास बातचीत करते हुए वरिष्ठ आचार्य पंडित अरुणेश मिश्रा क्या बोले।
कि वर्ष 2023 जाने वाला है और 24 आने वाला है। इसकी शुरुआत सोमवार से हो रही है। पहला दिन सोमवार पड़ेगा। उस दिन भगवान शिव जी का पूजन करें, जल अर्पण करें, चालीसा का पाठ करें, धूप दीप नैवेद्य से भगवान शिव जी का पूजन करें एवं अन्य अन्य राशियों वालों को भी सभी को जैसा कि जीवन में कष्ट आते हैं तो उनको दूर करने के लिए ज्योतिषीय उपाय हैं। राशि वालों को अपने शरीर के वजन के बराबर दसमांश, जितना वजन है उसका दसमांश गेहूं दान करें और श्री हनुमान जी महाराज को पान के पत्ते पर शहद लगाकर अर्पण करें। हनुमान चालीसा का पाठ करें, भगवान को लड्डू का भोग लगाएं, इससे खुशहाली मिलेगी। वृष राशि वालों को भगवान शिव को चावल अर्पण करना चाहिए। कच्चे चावल जो होते हैं उनको भगवान शिव जी के शिवलिंग पे अर्पण करें, जल चढ़ाएं, प्रसाद चढ़ाएं और शिव चालीसा का पाठ भी करें और मंत्र भी करें। ओम नमः शिवाय है, ओम होम जूम सा भूर्भुवः स्वाहा त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव वंदनान् मृत्योर्मुक्षीय मामृतात् भूर्भुवः स्वर ओम जूम सा होम ओम महामृत्युंजय मंत्र है, इसका भी मंत्र जाप करें। मिथुन राशि वालों को जैसा कि में लिखा हुआ है शास्त्र में कि गाय को पालक खिलाएं, पालक खिलानी चाहिए गाय को, दूर्वा खिलानी चाहिए, दूर्वा घास गणेश भगवान को भी अर्पण करनी चाहिए, इससे सुख समृद्धि आती है। एवं कर्क राशि वालों को साल के प्रथम दिन भूखे बच्चों को, अनाथ बच्चों को दूध पिलाना चाहिए, भगवान शिव जी को भी दूध अर्पण करना चाहिए, इससे सुख समृद्धि आती है। एवं सिंह राशि वालों को एक मिनट रुको, नए साल के दिन सिंह राशि वालों को गुड़ का दान करना चाहिए एवं श्री हनुमान जी महाराज को गुड़ और चने भी अर्पण करने चाहिए, जिससे उस राशि पे जो अशुभता है वो दूर होती है, शुभता में परिवर्तित होती है और सुख समृद्धि का संचार होता है। जैसा कि शास्त्रों में विदित है, वैसे तो चैत्र मास से अपना हिंदी वर्ष प्रारंभ होता है, लेकिन जो लिखत पढ़त के कार्यों में कार्य किया जाता है वो एक जनवरी से जैसा कि प्रारंभ होता है। तो उस दिन धार्मिक कार्य करें। 31 दिसंबर की रात्रि में या 1 जनवरी को प्रातःकाल हवन यज्ञ करवाना चाहिए।
उधम सिंह नगर से वेद प्रकाश Local18 के लिए।